So welcome back guys, कैसे हैं आप सब? होप सो बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं आपका होस्ट प्रतीक। सो, आज हम लोग बात करने वाले हैं आपका एक नया टॉपिक जो कि है फंक्शंस। फंक्शंस के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक दो छोटी वीडियोस बना के दी हुई हैं, बट अभी हम लोग बुक्स की हेल्प लेके थोड़ा सा अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे कि फंक्शन काम कैसे करता है, चीज़ें कैसे वर्क करती हैं, फंक्शंस के अंदर क्या एडवांटेजेस है, कैसे फंक्शंस बनता है। तो ये मैंने हेल्प लिया है कि उस बुक का। आप सबके लिए देखिए क्या होता है, जब भी कभी थ्योरी पढ़ रहे हो तो बुक्स की हेल्प थोड़ी सी ले लेनी चाहिए, जिससे थोड़ा हेल्पफुल हो जाता है। फाइन, आपको एक फ्लो मिल जाता है। तो सबसे पहली चीज़ फंक्शंस हमने इसके पहले पढ़ा था। फंक्शंस होते क्या है? Functions are nothing but a set of program. क्या होता है? A set of instructions given to computer to solve a particular problem. मैंने इसके पहले आपको बताया था, जैसे अगर आपको ऐसी नीड पड़े कि बार बार आपको क्या करना है, फैक्टोरियल निकालना है, तो आपको क्या करना है, बार बार फैक्टोरियल निकालना है, तो उसका एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन हो गया। फैक्टोरियल निकालने का क्या होता है, फैक्टोरियल निकालने का एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होता है। तो उस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को आप क्या कर दो, उठा के, ठीक है एक सेकेंड, हाँ जी, तो फैक्टोरियल का जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होता है, जैसे इस ब्रैकेट के अंदर पूरा का पूरा फैक्टोरियल निकल रहा है, तो इस फैक्टोरियल को क्या करते हो, एक पर्टिकुलर नेम दे दो। फंक्शन के लिए हमने सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या समझी थी, नेम दे दिया जाता है उसको, एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को, और जिसको हम बार बार क्या यूज़ कर सके, रीयूज़ कर सके, क्या कर सके, उसको रीयूज़ कर सके। तो ये कहलाता है हमारा क्या, फंक्शन कहलाता है। फंक्शन या फिर मेथड दोनों एक चीज़ें होती है, ठीक है। तो फंक्शन या फिर मेथड की बात करते हैं तो होता क्या, होपफुली सबको अच्छे से क्लियर हो गया कि when a name is given to particular set of statement to reuse them, it is known as function. मतलब ये एक लेमन लैंग्वेज में सिंपल सा आपको समझने के लिए मैंने बता दिया। जैसे अगर आपको, आपको, अ, किसी भी चीज़ का एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालना है तो आपको सिंपल सा बताया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल जैसे दिमाग में आया तुरंत ही आपको बताया कौन सा set of function, L into B लगा दिया, तो हमारा क्या आ गया, एरिया ऑफ रेक्टेंगल आ गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका सिंपल सा काम होता है। तो this instructions are specified into form of methods और जावा। क्या होता है, एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जब किसी हम इंस्ट्रक्शंस को क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर नेम दे देते हैं, तो उसको, उसको हम क्या कहते हैं, आपका फंक्शन या फिर मेथड कहते हैं। और उसको हम क्या करते हैं, एक, एक पर्टिकुलर टाइम के लिए जब भी उसको सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को हमें परफॉर्म करना है तो हम उसको बुला लेते हैं, दैट मीन्स उसे यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। जैसे हमने स्ट्रिंग के अंदर पढ़ा था लेंथ, तो लेंथ के अंदर क्या हो रहा था, आपका लेंथ जब भी निकालनी है तो आपका इजीली निकल जा रहा था using the function what, length, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो अब फंक्शंस होते कितने टाइप के, फंक्शंस होते हैं दो टाइप के, मैंने इसके पहले बताया। एक होता है आपका सिस्टम डिफाइंड फंक्शंस और एक होता है हमारा यूजर डिफाइंड फंक्शन। जो सबसे पहले से जो बने हुए फंक्शंस आते हैं, जैसे आपका एक फंक्शन आपने पढ़ा है लेंथ, सबसे ज़्यादा अभी स्ट्रिंग के इसके पहले प्रोग्राम देखे थे लेंथ फंक्शन, लेंथ फंक्शन पहले से बना हुआ है तो वो हमारा क्या कहलाता है, हमारा प्री सिस्टम डिफाइंड फंक्शंस, या फिर इसको दूसरा जो इसका नाम होता है वो क्या होता है, प्री डिफाइंड फंक्शन। इसका दूसरा नाम क्या होता है, pre defined function. Pre defined function hopefully अच्छे से क्लियर हो गया। उसके बाद बात करते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शन। अब नाम ही कह रहा है यूजर डिफाइंड, क्या कह रहा है, यूजर डिफाइंड। दैट मीन्स जो यूजर डिफाइन करता है उसको हम क्या कहते हैं, यूजर डिफाइंड फंक्शंस कहते हैं, ठीक है। तो अब क्या हो जाता है इसके अंदर सबसे बड़ी चीज होती है कि आपको इसके अंदर एक particular, these are defined as per the need of the user to create customize and reusable आपका ब्लॉक्स ऑफ कोड।
जो आपको अपनी नीड है, जैसे आपको एक, एक आप प्रोजेक्ट पे काम करिए जिसके अंदर फैक्टोरियल दस बार निकालना पड़ रहा है, ठीक है, तो आप वहाँ पे हर बार फैक्टोरियल थोड़ी ना लिखोगे, आप एक फंक्शन बना दोगे और उसको एक नाम दे दोगे और जब भी फैक्टोरियल की नीड होगी तो आप आराम से उसको रिकॉल कर सकते हो, रीयूज कर सकते हो, ठीक है। तो सिंपल सा आपको समझ आ गया फंक्शंस होता क्या है। फंक्शंस होता है जिसके अंदर प्री एक हम लोग सेट ऑफ स्टेटमेंट्स को एक नेम देते हैं जिनको हम रीयूज कर सकते हैं। और फंक्शन दो तरीके के होते हैं, एक होता है यूजर डिफाइंड, दूसरा कौन सा होता है आपका प्री डिफाइंड, ठीक है। अब बात आती नीड क्या होती है या फिर एडवांटेज क्या होते हैं हमारे फंक्शंस के, ठीक है। तो जब भी कभी हम लोग बात करते हैं नीड और एडवांटेज ऑफ मेथड, तो सबसे पहली चीज़ क्या हो जाती है कि आपका methods can be reuse. अभी अभी इसके पहले हम देखते आ रहे हैं कि मेथड सबसे बड़ी चीज़ क्या हो जाती है, methods हमारे रीयूज हो जाते हैं, ठीक है। तो आपका ये कोड की रीयूजेबिलिटी में हेल्प करता है। उसके बाद फिर हमारा जैसे क्या हो गया कि दस काम है तो उसको दस अलग अलग फंक्शन से हमने बता दिए, दस काम को हमने दस अलग अलग फंक्शन बना दिए, तो हमारी कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द प्रोग्राम को अच्छे से लाइक उसको ब्लॉक में डिवाइड कर देता है, तो ये हमारी मैनेज करने में हेल्प करता है, ठीक है। अगला चीज़ है कि प्रोग्राम का फ्लो समझ में आता है। जैसे अभी आपको क्या है कि कैरेक्टर निकालना तो आपने कैरेट लिखा, लेंथ निकालना तो लेंथ निकाला, तो आपको जो पहले पता है ना लेंथ निकालना तो लेंथ फंक्शन, तो आपका प्रोग्राम डिवाइड हो गया, लेंथ वहीं पे निकल गई। अगर उसको पूरा प्रोग्राम करना पड़ता तो वो तो आपको समझ में आ रहा है, पूरा का पूरा फ्लो समझ में आ जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर आपका क्या होता है, readability of the code. जैसे अब आपने कोड लिखा उसके बाद आपने किसी फ्रेंड को दिया कि भाई ये पढ़ के देखो कैसा है, ये प्रोग्राम सही है कि नहीं है, तो आपको अगर आपने फंक्शन बना रखे तो वो क्या करेगा, रीडेबिलिटी मतलब उसको पढ़ने में जो सामने वाला थर्ड पर्सन पढ़ रहा है उसके लिए हेल्प कर देगा, और उसके बाद उसके अंदर एरर निकालने में आसानी हो जाएगी। उसके अंदर क्या हो जाएगी, एरर निकालने में आसानी हो जाएगी। तो ये कुछ था आपका क्या यूजर डिफाइंड फंक्शन या फिर नीड्स ऑफ methods क्या होते हैं। आगे हम लोग बात करेंगे मेथड के डेफिनेशन, और उसके बाद फिर आपका यहाँ पे ये पूरा का पूरा जो है इस तरीके से मेथड सिग्नेचर क्या होती है, उसको इन्वोक करना कैसे होता है, ये सारी चीज़ों के ऊपर देखेंगे। तब तक के लिए पहले आप इसको इतना समझिए, इसके नोट्स बनाइए, बाकी हम लोग अगले वीडियो के अंदर मेथड डेफिनेशन पे आ रहे हैं। So fine, all the best, thank you.